एक छोटी स्माइल और स्ट्रॉन्ग विल पावर के साथ aryashaala में आपका स्वागत है। दोस्तों, क्लास नाइन के NCERT साइंस चैप्टर 14 में आज हम प्राकृतिक संपदा अर्थात Natural Resources के बारे में चर्चा करेंगे। Natural Resources क्या है, इसे जानने से पहले हम resources क्या है इसे समझने की कोशिश करते हैं। वे सभी मटेरियल्स जिनका यूज हम अपने लाइफ की आवश्यकताओं अर्थात नीड्स को पूरा करने के लिए करते हैं, resources कहलाता है, जैसे earth, air, water, sunlight, minerals इत्यादि। वर्तमान परिस्थितियों में ह्यूमन को भी resources के रूप में प्रयोग करने की बात की जाती है। इसे मानव संपदा यानी ह्यूमन resources कहा जाता है। इस चैप्टर में हम मुख्य रूप से Natural Resources के बारे में चर्चा करेंगे। मीन्स यह कहा जा सकता है कि जब हम प्रकृति में पाए जाने वाले resources अर्थात संसाधन का प्रयोग अपने नीड्स अर्थात आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए करते हैं तो उसे ही Natural Resources अर्थात प्राकृतिक संसाधन या प्राकृतिक संपदा कहते हैं। दोस्तों, हमें अपने लाइफ में हमेशा यह याद रखनी चाहिए कि resources हमारे नीड के लिए होती है। जब हम इसे अपने ग्रीड यानी लालच के लिए प्रयोग करते हैं तो यही Natural Resources नेचुरल कैलेमिटीज अर्थात प्राकृतिक आपदा का रूप धारण कर लेती है। इसे हम जलवायु परिवर्तन के रूप में देख सकते हैं। दोस्तों, पृथ्वी पर पाए जाने वाला Natural Resources जो है वो मुख्य रूप से तीन फॉर्म में पाया जाता है। पहला लैंड, water और air. ठीक है, जो अर्थ है, अर्थ का जो ऊपरी सतह है यानी कि आउटर क्रस्ट, उसे lithosphere कहा जाता है। Water की बात करें तो ऐसा माना जाता है कि अर्थ के सरफेस का 75% एरिया जो होता है वह water से घिरा होता है। इसके अलावा कुछ water जो होता है वो अंडरग्राउंड फॉर्म में भी पाया जाता है। तो इस water को क्या कहा जाता है? अर्थ पे जो water पाया जाता है इसे hydrosphere कहा जाता है। यदि air की बात करें तो ऐसा माना जाता है कि अर्थ के चारों तरफ air का air जो होता है एक ब्लैंकेट के फॉर्म में पाया जाता है और इसे क्या कहा जाता है? Atmosphere कहा जाता है। जब अर्थ का वह जोन जहां पर atmosphere, hydrosphere और lithosphere तीनों मिलकर लाइफ के एग्जिस्टेंस की संभावना को उत्पन्न करता है, उस जोन को biosphere कहा जाता है। ठीक है, यह जो biosphere होता है इसमें मुख्य रूप से दो पार्ट होते हैं, biotic कंपोनेंट और abiotic कंपोनेंट। तो अर्थ के आसपास पाए जाने वाला जो भी लिविंग थिंग्स होता है वो biotic कंपोनेंट का फॉर्मेशन करता है और इसके आसपास पाए जाने वाले जो भी नॉन लिविंग थिंग्स है वो abiotic कंपोनेंट के का निर्माण करता है। जब हम बाय abiotic कंपोनेंट की बात करते हैं तो इसमें सबसे पहले हम वायु की बात करते हैं, यानी कि air की बात करते हैं। तो इसमें जो फर्स्ट पॉइंट है जीवन का श्वास वायु, ठीक है, यानी कि the breath of life, air के बारे में बात करते हैं। तो जो air होता है, पीछे के कुछ क्लास में हमने देखा था कि जो air होता है वो mixture of different types of gases होता है, यानी कि air जो होता है उसमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ गैसेस पाए जाते हैं, जैसे nitrogen, oxygen, carbon dioxide, water vapour इत्यादि। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं कि जो ये air है, air का हमारे लाइफ में क्या इम्पोर्टेंस होता है। तो इसे जानने से पहले हम ये जानते हैं कि वीनस और मार्स, इसकी बात करते हैं। तो वीनस और मार्स दो प्लेनेट है जहाँ पे लाइफ का एग्जिस्टेंस नहीं होता है। तो वहाँ पे लाइफ का एग्जिस्टेंस क्यों नहीं होता है? क्योंकि यह माना जाता है कि वीनस और मार्स जो है उसमें 95%, उसके सतह पे 95% कार्बन डाइऑक्साइड है। तो 95 टू 97% कार्बन डाइऑक्साइड होने के कारण क्या होता है, वहाँ पे लाइफ का एग्जिस्टेंस नहीं हो पाता है। यानी कहा, ये कहा जाता है कि जो लाइफ होता है उसके लिए मुख्य रूप से ऑक्सीजन, उसके अलावे carbon dioxide, nitrogen, water, water vapour, इन सब की आवश्यकता होती है। ठीक है, अब हम बात करते हैं हमारे लाइफ में जो गैसेस है उसका क्या आवश्यकता होती है। तो इसमें सबसे पहले हम बात करते हैं ऑक्सीजन की। हमारे लाइफ में जो ऑक्सीजन होता है उसका क्या इंपॉर्टेंस होता है। तो जो भी यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक एनिमल्स होते हैं वो, वह क्या करता है, उसे ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। जो भी प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक लिविंग थिंग्स होते हैं उनके लाइफ में ऑक्सीजन का इम्पोर्टेंस सबसे ज़्यादा होता है। इसलिए यह माना जाता है कि लाइफ की उत्पत्ति के लिए जो ऑक्सीजन होता है वह सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट गैस माना जाता है। इसे हम ऐसे भी समझ सकते हैं, जैसा कि हम जानते हैं कि water का हमारे लाइफ में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस होता है। ठीक है, इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड का भी हमारे लाइफ में इम्पोर्टेंस होता है और इन दोनों के फॉर्मेशन में ऑक्सीजन का इन्वॉल्वमेंट होता है। यानी कि ऑक्सीजन जो होता है किसी भी लाइफ के लिए सबसे इम्पोर्टेंट गैस माना जाता है। अब हम जानते हैं कि ऑक्सीजन का हमारे लाइफ में क्या-क्या उपयोगिता होती है, इसके अलावा भी ऑक्सीजन का क्या-क्या प्रयोग किया जाता है। तो जब हम ऑक्सीजन की बात करते हैं तो जब लिविंग थिंग्स की बात करते हैं तो जो भी यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक लिविंग थिंग्स होते हैं वह अपने रेस्पायरेशन के लिए वह अपने रेस्पायरेशन के लिए क्या करता है? ऑक्सीजन का प्रयोग करता है। तो रेस्पायरेशन क्या होता है? तो जो ग्लूकोज का मॉलिक्यूल होता है, ग्लूकोज का जो मॉलिक्यूल होता है वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ब्रेक करता है और कार्बन डाइऑक्साइड और उसके साथ साथ एनर्जी की उत्पत्ति करती है। इसी क्रिया को क्या कहा जाता है? रेस्पायरेशन कहा जाता है। जैसे हम इसे समझते हैं कि हमारे बॉडी में मान लेते हैं कि फूड मटेरियल है जिसमें मुख्य रूप से ग्लूकोज है, ठीक है। तो ग्लूकोज जो होता है वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में रिएक्शन करता है और carbon dioxide plus water plus water यानी कि एच टू ओ और इसके साथ साथ एनर्जी की उत्पत्ति करती है, जिसे हम अपने बॉडी के डिफरेंट एक्टिविटीज़ में प्रयोग करते हैं। तो इसके लिए हमारे बॉडी के लिए कहा जा सकता है कि ऑक्सीजन बहुत ही इंपॉर्टेंट गैस है। ऑक्सीजन के उपयोग की बात करें तो ऑक्सीजन का जो दूसरा उपयोग है वह सबसे इंपॉर्टेंट है कंबसन। क्या होता है? कंबसन। तो कंबसन क्या होता है? तो किसी भी पदार्थ को जलाने के लिए यानी कि कंबसन करने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। एग्जाम्पल लेते हैं कार्बन का, कोयला का। जब हम कोयला को जलाते हैं तो क्या होता है? कोयला ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलता है और कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न करता है। इसके अलावे मान लेते हैं कि कोई भी कोई भी पेट्रोलियम सबस्टांस है, जैसे मान लेते हैं कि मीथेन है। मीथेन को जब ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलाएंगे तो क्या होगा? कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर उत्पन्न करता है। यानी कि जो ऑक्सीजन है उसका प्रयोग हम रेस्पायरेशन और कंबसन के लिए करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं कि अर्थ पे बहुत सारे प्लांट्स और एनिमल्स पाए जाते हैं, वे सब रेस्पायरेशन की क्रिया करते हैं। इसके अलावा हम यह भी देखते हैं कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो व्हीकल्स हैं वह पेट्रोलियम का प्रयोग करता है, पेट्रोलियम के साथ साथ नेचुरल गैसेस का प्रयोग करता है। इसके बाद जो थर्मल स्टेशन है, थर्मल स्टेशन जो होता है वो कोयला का उपयोग करते हैं। तो इन स्थानों पर हम यह देखते हैं कि जो पेट्रोलियम और कार्बन का दहन होता है यानी कि कंबसन की क्रिया होती है। तो रेस्पायरेशन और कंबसन दोनों क्रियाओं में क्या होता है कि ऑक्सीजन का उपयोग होता है और कार्बन डाइऑक्साइड का उत्पत्ति होती है। तो ऐसा माना जाना चाहिए कि धीरे धीरे ऑक्सीजन का मात्रा कम होना चाहिए और कार्बन डाइऑक्साइड का परसेंटेज बढ़ना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है, बल्कि इसका मात्रा फिक्स्ड रहता है। यानी कि जो वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का मात्रा है वो फिक्स रहता है और ऑक्सीजन का मात्रा भी फिक्स्ड रहता है। तो ऐसा क्या रीजन होता है कि इसका मात्रा फिक्स्ड होता है? तो इसके लिए मुख्य रूप से दो प्रयोग, दो चीज़ों का प्रयोग किया जाता है। पहला जो होता है ग्रीन प्लांट्स और दूसरा होता है मेराइन एनिमल्स। तो यह दोनों जो होता है वह कार्बन डाइऑक्साइड का यूज करता है, ठीक है। ये दोनों कार्बन डाइऑक्साइड का यानी कि ग्रीन प्लांट्स और मेराइन, मराइन एनिमल्स जो होते हैं ये दोनों कार्बन डाइऑक्साइड का यूज कर लेते हैं, जिसके कारण यह होता है कि वायुमंडल में यानी कि क्लाइमेट में कार्बन डाइऑक्साइड का मात्रा बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ पाता है।
कैसे होता है? जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं, तो जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं, ग्रीन प्लांट्स के बॉडी में क्लोरोफिल नामक एक केमिकल पाया जाता है। तो जो ग्रीन प्लांट्स होता है वो atmosphere से कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करता है, अर्थ से वाटर ग्रहण करता है और क्लोरोफिल तथा सनलाइट की उपस्थिति में यह जो सबस्टांस है वो ग्लूकोज, ठीक है, ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसी क्रिया को फोटोसिंथेसिस कहा जाता है। इस क्रिया को क्या कहा जाता है? फोटोसिंथेसिस कहा जाता है। यानी कि ये जो ग्रीन प्लांट्स होता है, ग्रीन प्लांट्स क्या करता है, वो कार्बन डाइऑक्साइड को उपयोग करके ग्लूकोज के रूप में कन्वर्ट कर देता है। तो इस प्रकार से कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग हो जाता है। बहुत सारे जो मराइन एनिमल्स होते हैं वह भी क्या करते हैं, जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है उसे एब्जॉर्ब करता है और एब्जॉर्ब करने के बाद उसे डिजोल्व कार्बोनेट के फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है, जिसके द्वारा वो अपने सेल का फॉर्मेशन करता है। तो इस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड का यूज होता है। अब हम बात करते हैं जलवायु नियंत्रण में वायुमंडल की भूमिका, अर्थात the role of atmosphere in climate control. तो जो गैस होता है, जो वायु होता है, वो क्या करता है कि जो वायुमंडल होता है वो CLIMATE CONTROL में मदद करता है। तो इसे हम समझते हैं। जैसे जो अर्थ है, अर्थ के चारों तरफ क्या होता है, अर्थ के चारों तरफ atmosphere होता है। atmosphere में मुख्य रूप से क्या होता है, air होता है। Air जो होता है वो बैड कंडक्टर ऑफ हीट होता है। तो अर्थ के चारों तरफ जो बहुत सारे गैसेस पाए जाते हैं, तो इससे फायदा क्या होता है कि सन से आने वाला जो हीट होता है वह अर्थ के सरफेस तक पूरा नहीं पहुंच पाता है, बल्कि चूंकि जो air होता है वो बैड कंडक्टर ऑफ हीट हो, होता है, तो पूरे हीट को यह प्रवाहित नहीं होने देता है और एक लिमिटेड अमाउंट में जो हीट होता है वो अर्थ तक पहुंच पाता है, जिसके कारण ऐसा माना जाता है कि 22 डिग्री सेंटीग्रेड का नॉर्मल टेम्परेचर मेंटेन होता है। यानी कि कह सकते हैं जो atmosphere है वो हमारे अर्थ और हमारे अर्थ के आसपास का जो atmosphere होता है उसे मेंटेन करने में, उसके टेम्परेचर को मेंटेन करने में मदद करता है। इसके बाद यदि हम बात करें अर्थ के अपोजिट साइड, यानी कि जहाँ पे सनलाइट नहीं पहुँचता है, तो सनलाइट जहाँ पे नहीं पहुँचता है वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे हीट नहीं पहुँचेगा। तो हीट नहीं पहुँचेगा तो क्या होगा, वह जो स्थान होगा वो धीरे-धीरे ठंडा हो जाएगा। तो ठंडा होने के बाद क्या होगा, उसका टेम्परेचर या तो जीरो या फिर माइनस में जा सकता है। लेकिन जो atmosphere होता है, तो atmosphere में पाए जाने वाला जो air होता है वो क्या करता है कि अर्थ सरफेस के, अर्थ के सरफेस से जो हीट का रेडिएशन होता है उसे भी एब्जॉर्ब कर लेता है और पूरे हीट को atmosphere से बाहर नहीं जाने देता है। तो इन दोनों प्रक्रिया के द्वारा जो होता है अर्थ का जो atmosphere होता है वह मेंटेन रखता है। ठीक है, तो यह कहा जा सकता है कि जो atmosphere है वो अर्थ के टेम्परेचर के सडन इंक्रीज या फिर डिक्रीज को कंट्रोल करता है, यानी कि क्लाइमेट को कंट्रोल करता है। इसे हम ऐसा भी समझ सकते हैं। जो मून है, मून जो होता है, ऐसा माना जाता है कि मून का डिस्टेंस अर्थ, मून का डिस, मून का सन से डिस्टेंस अर्थ और सन के डिस्टेंस के बराबर होता है। लेकिन फिर भी जो मून है उसका temperature minus one ninety degree centigrade से हंड्रेड टेन डिग्री सेंटीग्रेड तक चला जाता है। तो इसका रीज़न क्या होता है कि जो मून होता है, मून जो होता है उसके चारों तरफ atmosphere नहीं होता है और atmosphere नहीं होने के कारण क्या होता है कि वह बहुत ज़्यादा मात्रा में हीट को एब्जॉर्ब करता है और बहुत ज़्यादा मात्रा में हीट को लॉस भी करता है। ठीक है, अब हम बात करेंगे, अब हम वायु की बात करते हैं, विंड। ठीक है, विंड यानी कि पवन। तो पवन क्या होता है? यह वायु की गति होता है। ठीक है, यानी कि ऐसे इसे डिफाइन किया जा सकता है कि टेम्परेचर और प्रेशर में डिफरेंस के कारण वायु का एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना विंड यानी कि पवन कहलाता है। ठीक है, तो यह जो विंड या पवन का फॉर्मेशन होता है यह कैसे होता है इसे हम समझने की कोशिश करते हैं। जैसा कि हमने देखा जो अर्थ है, अर्थ के ऊपर एक क्या होता है, टेम्परेचर होता है यानी कि हीट होता है। अब हम यह जानते हैं कि प्लेस टू प्लेस जो टेम्परेचर होता है वह डिफरेंट होता है। ठीक है, तो मान लेते हैं कि यदि किसी स्थान का टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है तो जब स्थान का टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो वहाँ पर पाए जाने वाला जो air होगा वो गर्म होगा और गर्म होने के कारण वो हल्का होगा और हल्का होने के कारण वो धीरे-धीरे ऊपर की ओर उड़ेगा, ऊपर की ओर चला जाएगा। तो ऊपर की ओर जब जाएगा तो यहाँ पे एक लो प्रेशर का एरिया जनरेट हो जाएगा। तो लो प्रेशर का जब एरिया जनरेट हो जाएगा तो उसे भरने के लिए दूसरे स्थान से डिफरेंट टाइप्स ऑफ गैसेस आते हैं। तो इसी के कारण जो air का फ्लो देखा जाता है और इसी को क्या कहा जाता है, air कहा जाता है, यानी कि पवन कहा जाता है। यानी कि कहा जा सकता है कि जो पवन है, जो air है, उसके फॉर्मेशन में टेम्परेचर और प्रेशर का बहुत बड़ा योगदान होता है। यह जब यह जो air होता है, जो विंड होता है, जो विंड होता है उसे मुख्य रूप से तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, ब्रीज, विंड और स्टॉर्म। जब, जब पवन की गति बहुत कम होती है, जो हमारे लिए बहुत ही प्लीजेंट होता है, तब उसे gentle breeze यानी कि समीर कहा जाता है। जब उसका स्पीड थोड़ा ज़्यादा होता है तब उसे strong wind कहा जाता है। और जब उसका स्पीड इतना ज़्यादा होता है कि वह जान माल को हानि पहुंचा सकता है तब उसे स्टॉर्म यानी कि तूफान कहते हैं। यह बहुत ही टेरेबल होता है।
अब हम बात करते हैं कि जो air होता है, जो विंड होता है, वो कैसे कैसे फ्लो करता है। जैसा कि हमने देखा कि जो air होता है उसमें प्लेस टू प्लेस टेम्परेचर और प्रेशर में डिफरेंस होने के कारण जो air होता है वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाता है, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले हम कोस्टल रीजन में इसका प्रभाव किस प्रकार से देखा जाता है इसे समझ लेते हैं। तो कोस्टल रीजन क्या होता है, जैसे मान लेते हैं जो लैंड है, लैंड के आसपास कोई सागर या फिर खाड़ी है, ठीक है। तो इस दोनों कंडीशन में वाटर जो air है यानी कि विंड का फ्लो किस तरह से होगा इसे हम देखते हैं। अगर दिन की बात करें तो दिन के समय में क्या होता है कि सनलाइट डायरेक्टली अर्थ के सरफेस पर और वाटर के सरफेस पे पड़ता है। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि अर्थ और वाटर दोनों का सरफेस गर्म होता है, ठीक है। तो दोनों का सरफेस गर्म होता है तो इसके गर्म होने के कारण क्या हुआ, विंड का फॉर्मेशन होगा। अब यह समझते हैं कि जो टेरेस्ट्रियल एरिया होता है, जो लैंड होता है, वह तेज़ी से गर्म होता है, जबकि वाटर जो होता है वह धीरे धीरे गर्म होता है। तो ऐसा क्यों होता है? तो जो वाटर होता है तो वाटर के जो पार्टिकल्स होते हैं उसमें मूवमेंट, चूँकि वह लूजली कनेक्टेड होता है तो इसके कारण उसके पार्टिकल्स में मूवमेंट होता है, ठीक है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाता है। तो ऐसा माना जाता है कि जैसे लैंड के जो वाटर का निचला सतह, इसके बारे में बात करें तो निचला सतह के नीचे क्या होता है, ऐसा माना जाता है कि अर्थ के नीचे बहुत ही बहुत सारे गर्म सबस्टांस है, जिसके कारण जो अर्थ का सरफेस होता है वह थोड़ा गर्म होता है। तो ऐसा होगा कि जो वाटर का निचला सतह है वह इस हीट को एब्जॉर्ब करेगा और गर्म होने के कारण इसके पार्टिकल्स ऊपर की ओर जाएंगे, ठीक है। तो ऊपर की ओर जब इसके पार्टिकल्स जाएंगे तो इसे भरने के लिए ऊपर के पार्टिकल्स नीचे की ओर आते हैं। तो इसमें यह देखा जाता है कि जो वाटर होता है उसके पार्टिकल्स में मूवमेंट होता है। तो पार्टिकल्स में मूवमेंट होने के कारण क्या होता है कि जब यह गर्म होता है तो अपने हीट को नीचे की ओर भी कन्वेक्ट करता है। तो कन्वेक्ट करता है, इसके कारण क्या होता है कि इसका टेम्परेचर को बढ़ने में ज़्यादा समय लगता है, क्योंकि क्योंकि हीट जो है वो नीचे की ओर भी जाता है। लेकिन जो लैंड का सतह होता है, लैंड के सतह में ऐसा होता है कि जो पार्टिकल्स होता है उसमें मूवमेंट न के बराबर होता है। तो मूवमेंट न के बराबर होता है तो इसमें जो हीट एब्जॉर्ब होता है वो पूरा इसी सतह तक मेंटेन रहता है, ठीक है। तो चूँकि इसमें हीट का मूवमेंट ज़्यादा नहीं होता है इसलिए क्या होता है कि जल्दी गर्म हो जाता है और जो वाटर का सरफेस होता है वह धीरे धीरे गर्म होता है।
इसी प्रकार जब रात की बात करें तो रात के समय में क्या होता है कि जैसे कि हमने देखा कि यह हीट को एब्जॉर्ब करता है, तो जब हीट को रेडिएट करेगा तो हीट को रेडिएट करते समय क्या होगा कि इसका जो लैंड का जो सतह होगा इसके सिर्फ ऊपरी सतह पे हीट रहता है, तो आसानी से लॉस कर देगा, ठीक है, आसानी से लॉस करेगा। लेकिन जो वाटर का सतह है उसमें क्या होगा, जब यह हीट लॉस करेगा तो हीट लॉस करेगा तो ऊपर का सतह ठंडा होगा, ठंडा होने के कारण यह भारी होगा और भारी होने के कारण यह पार्टिकल नीचे चला जाएगा, यानी कि नीचे का जो गर्म पार्टिकल है ऊपर की ओर आएगा, यानी कि यहाँ का जो टेम्परेचर होता है अपेक्षाकृत धीरे धीरे कम होता है, लेकिन जो लैंड होता है लैंड का टेम्परेचर तुरंत कम हो जाता है। तो इसी के आधार पे हम कोस्टल कोस्टल रीजन में कोस्टल रीजन में विंड के फ्लो की बात को समझते हैं। तो ये कोस्टल रीजन हो गया, ठीक है, यहाँ पे लैंड हो गया और यहाँ पे वाटर हो गया। तो यदि दिन की बात करें तो दिन के समय में क्या होगा, जो सरफेस है, जो लैंड का सरफेस है वो ज़्यादा गर्म होगा और ज़्यादा गर्म रहेगा तो यहाँ आसपास का क्या होगा, जो एयर होगा वो गर्म होकर ऊपर उठेगा और गर्म होकर ऊपर उठेगा तो यहाँ लो प्रेशर जनरेट होगा और लो प्रेशर जनरेट होगा तो वाटर के रीजन से जो विंड होगा वो लैंड की ओर जाएगा और जब वाटर से लैंड की ओर एयर जाएगा तो उसमें क्या होगा, वाटर वेपर भी साथ में जाएगा, ठीक है। इसका प्रयोग हम आगे करेंगे, ध्यान रखना है, ठीक है। यदि हम रात के समय की बात करें तो रात के समय की बात करें तो जैसा कि हमने देखा कि जो वाटर का सरफेस है वो धीरे धीरे ठंडा होता है, यानी कि वाटर का सरफेस लैंड के सरफेस की अपेक्षा ज़्यादा गर्म रहेगा, यानी कि ज़्यादा गर्म रहेगा तो यह अपने atmosphere को गर्म करेगा, जिसके कारण इसका जो एयर होगा ऊपर की ओर जाएगा और लो प्रेशर को भरने के लिए जो लैंड के तरफ से एयर है वो वाटर के तरफ जाएगा, ठीक है। तो इसे हम बाद में प्रयोग करेंगे, इसे ध्यान रखना है। इसके अलावा एक और पॉइंट ध्यान रखना है कि जो विंड का मूवमेंट होता है उसमें सिर्फ टेम्परेचर और प्रेशर ही इन्वॉल्व नहीं होता है, बल्कि इसके अलावे कुछ और भी इन्वॉल्वमेंट होता है, जैसे एयर का, अर्थ का जो रोटेशन होता है ये, और माउंटेन रेंज जो होता है यह भी जो होता है अर्थ के, यह भी विंड के मूवमेंट में बहुत ज़्यादा सहयोग करता है। अब हम रेन की बात करते हैं, यानी वर्षा। तो वर्षा क्या होता है, तो जैसा कि हम जानते हैं कि जो एयर होता है, एयर में वाटर के वेपर्स पाए जाते हैं, ठीक है। इसके साथ हम यह भी देखते हैं, जानते हैं कि जो विंड होता है, विंड का low pressure, high pressure, temperature, इसके प्रभाव में एक स्थान से दूसरे स्थान तक प्रभाव होता है। तो वाटर वेपर और लो टेम्परेचर और प्रेशर के कारण जो एयर का फ्लो होता है, यानी कि विंड का जो फ्लो होता है, इसके प्रभाव में बरसात होती है। तो इसे हम समझते हैं आखिर होता क्या है। जहाँ पे जिस स्थान पे टेम्परेचर ज़्यादा होगा, तो जिस स्थान पे टेम्परेचर ज़्यादा होगा वहाँ से जो air होगा वो उठ के ऊपर की ओर जाएगा, ठीक है, उठ के ऊपर की ओर जाएगा। तो जब यह air ऊपर की ओर जाएगा तो इसमें जो water के ड्रॉपलेट्स होंगे वो भी ऊपर की ओर जाएंगे। तो ऊपर की ओर जाएंगे तो क्या होगा, तो जैसे जैसे ऊपर की ओर जाएगा तो उसका टेम्परेचर कम होगा, ठीक है, उसका टेम्परेचर कम होगा। और जब टेम्परेचर कम होगा तो जो water के पार्टिकल्स रहेंगे वो कंडेंस होंगे। कम टेम्परेचर होने के कारण क्या होगा, वो कंडेंस होगा और कंडेंस होकर water के ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट होगा। और जब water के ड्रॉपलेट्स में यह कन्वर्ट हो जाता है तो जो atmosphere होता है वो सेचुरेटेड हो जाता है। और सेचुरेटेड कंडीशन होने के बाद क्या होता है कि जो ये water पार्टिकल्स होते हैं वो नीचे की ओर बैठना शुरू कर देता है और इसी को क्या कहा जाता है, रेन कहा जाता है। जो रेन होता है, यह जो रेन होता है इसे फैसिलिटेट करने के लिए कुछ और भी सबस्टांस का इन्वॉल्वमेंट होता है। जैसे नॉर्मली जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, atmosphere में पाए जाने वाले जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं वह एक न्यूक्लियस के जैसा कार्य करता है। और न्यूक्लियस के जैसा कार्य करता है तो क्या होगा कि जब, जब विंड ऊपर की ओर जाएगा, जो हवा ऊपर की ओर जाएगा तो ऊपर की ओर जाएगा तो जब टेम्परेचर कम होगा तो जो डस्ट पार्टिकल्स हैं उनका टेम्परेचर जल्दी कम हो जाता है और जल्दी कम हो जाएगा तो उसके आसपास जो water है वो एक लेयर का फॉर्मेशन करेगा और एक बड़ा ड्रॉपलेट का फॉर्मेशन हो जाएगा और वो आसानी से नीचे की ओर गिर-, गिरता है, ठीक है। यानी कि जो डस्ट पार्टिकल्स है वो water के वह बरसात को प्रभावित करता है। इसके बाद बात करते हैं rainfall pattern are decided by prevailing while prevailing wind pattern, ठीक है। जो विंड का पैटर्न होता है उसके आधार पे जो रेनफॉल होता है वह प्रभावित होता है। कैसे होता है इसे हम समझते हैं। जैसे हम इंडिया की बात करें तो इंडिया की जब बात करते हैं तो क्या होता है, ये मान लेते हैं इंडिया है, ठीक है, सिंपली ये मान लेते हैं इंडिया है, ठीक है। इसके चार नीचे क्या है, इधर अरब सागर है और इधर बंगाल की खाड़ी है। तो जैसा कि हमने देखा कि टाइम टू टाइम जो टेम्परेचर है लैंड का और water के एरिया का, इसमें डिफरेंस होता है। तो जिस टाइम, जिस टाइम air का फ्लो water से लैंड की तरफ होगा तो उस टाइम क्या होगा कि इंडिया में बरसात होगी, ठीक है। Water से लैंड की तरफ जब air का फ्लो होगा तो उस टाइम इंडिया में बरसात होगी। तो इसमें हम कह सकते हैं कि साउथ वेस्ट, साउथ वेस्ट और नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट, इन दोनों कारणों से इंडिया में बरसात की संभावना ज़्यादा होती है। इसमें क्या होता है कि यहाँ पे water है, water को लेते हुए जब air इधर की ओर जाएगा और कंडेंस होगा तो क्या होगा, बरसात होगी, ठीक है।
अब हम AIR POLLUTION की बात करेंगे, यानी कि वायु प्रदूषण की बात करेंगे। तो सबसे पहले हम पॉल्यूशन को समझ लेते हैं, पॉल्यूशन क्या होता है। किसी भी स्थान पे किसी भी पदार्थ का ज़्यादा या कम होना, साधारण शब्दों में इसी को पॉल्यूशन कहा जाता है। किसी भी सबस्टांस का मात्रा यदि ज़्यादा हो जाता है या फिर कम हो जाता है तब उसे क्या कहा जाता है, पॉल्यूशन कहा जाता है। जब हम AIR POLLUTION की बात करते हैं तो AIR POLLUTION में मुख्य रूप से बात की जाती है फ्यूल की, फॉसिल फ्यूल की। ऐसा माना जाता है कि जो फॉसिल फ्यूल होता है, जब फॉसिल फ्यूल जलता है तो उससे क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड की उत्पत्ति होती है। ठीक है, जैसे कोयला या फिर पेट्रोलियम जब जलता है तो ऊपर मैंने बताया था कि कार्बन डाइऑक्साइड की उत्पत्ति होती है। तो ऐसा माना जाता है कि यही जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है वह वायु प्रदूषण, वायु प्रदूषण का सबसे बड़ा कारण होता है। लेकिन हम ऐसा भी कह सकते हैं कि जो कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड का मात्रा जो बढ़ता है, चूँकि वह कंट्रोल हो जाता है, यानी कि जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है यह AIR POLLUTION का सबसे बड़ा रीजन नहीं होता है। ठीक है, बल्कि कुछ अन्य सबस्टांस होते हैं वह AIR POLLUTION का रीजन होता है। कैसे होता है इसे हम समझते हैं। जो फॉसिल फ्यूल होता है, तो फॉसिल फ्यूल जो होता है उसमें नाइट्रोजन और सल्फर भी पाया जाता है। तो जब इस फ्यूल का दहन होता है तो दहन होता है तो क्या होता है कि यह नाइट्रोजन और सल्फर जो होता है वह air में यानी कि atmosphere में चला जाता है। और जब यह atmosphere में चला जाता है तो यह जो होता है क्या होता है, atmosphere को प्रभावित करता है और AIR POLLUTION का समस्या उत्पन्न करता है। ठीक है, जब, जब फ्यूल जलता है, फ्यूल जब जलता है तो उसमें क्या होता है, ऑक्साइड का फॉर्मेशन होता है। जैसे सल्फर है तो सल्फर सल्फर डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन करता है। ये सल्फर जो है ऑक्सीजन से रिएक्शन करके सल्फर डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन करता है। नाइट्रोजन नाइट्रोजन के ऑक्साइड का फॉर्मेशन करता है। और यह सब जो होता है वह स्वास्थ्य के लिए बहुत ही खतरनाक होता है। ठीक है, यह जो होता है इसका इनहेलेशन जो होता है वह बहुत ही डेंजरस होता है। इससे डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिजीज के उत्पन्न होने की संभावना होती है। यह जो AIR POLLUTION होता है इसका दूसरा प्रभाव एसिड रेन के रूप में देखा जाता है। तो एसिड रेन क्या होता है इसे समझते हैं। जब कोई फ्यूल जलता है तो फ्यूल जलता है तो कार्बन, नाइट्रोजन और सल्फर का मुख्य रूप से क्या होता है, ऑक्साइड का फॉर्मेशन होता है। और यह जो सल्फर का मान लेते हैं सल्फर का जो ऑक्साइड है जब ऊपर जाता है तो टेम्परेचर में डिफरेंस होने के कारण क्या होता है कि यह सल्फर वायुमंडल में उपस्थित वाटर पार्टिकल्स के साथ रिएक्शन कर लेता है और सल्फ्यूरिक एसिड का यानी कि H two S O four का फॉर्मेशन करता है। और जब इस H two S O four का फॉर्मेशन होता है और रेनफॉल होता है तो यह जो एसिड यानी कि H two S O four है वो रेन वाटर के साथ ज़मीन पर आ जाता है और इसे ही क्या कहा जाता है, एसिड रेन कहा जाता है। यह जो एसिड रेन है वह ज़मीन पर पहुंचने के बाद ज़मीन में अम्लीयता यानी कि एसिडिटी को बढ़ा देता है, जिसके कारण उसका जो उत्पादक क्षमता होता है वह प्रभावित होता है। ठीक है, जो पॉल्यूशन होता है तो पॉल्यूशन को हम आसानी से देख भी सकते हैं। तो पॉल्यूशन को देखने के लिए क्या करते हैं, जैसे दिल्ली की बात करें तो हर साल यह माना जाता है कि ठंडा के समय में यह कहा जाता है कि वहाँ का पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो ज़्यादा क्यों हो जाता है इसे समझते हैं। जैसे जब कोल्ड वेदर होता है, ठंडा का जब समय आता है, तो जो ऊपर हमने न्यूक्लियस की बात की थी, जब कोई पार्टिकल न्यूक्लियस के जैसा कार्य करता है तो क्या होता है, जब कोल्ड वेदर होता है तो यह जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं यानी कि जो पॉल्यूटेंट पार्टिकल्स होते हैं, पॉल्यूशन के लिए जो पार्टिकल्स होते हैं वो क्या होता है, आसानी से ठंडा हो जाते हैं और इसके चारों तरफ वाटर के ड्रॉपलेट्स जमा हो जाते हैं। ठीक है, यानी कि इन न्यूक्लियस के चारों तरफ वाटर के ड्रॉपलेट्स जमा हो जाते हैं और वहाँ पे एक स्मॉग यानी कि धुंध की उत्पत्ति है, धुंध की उत्पत्ति जो हो जाती है और वहाँ की विजिबिलिटी जो होता है वह प्रभावित हो जाता है। यानी कि इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो एयर में पॉल्यूशन होता है, इस एयर में पॉल्यूशन के कारण जो विजिबिलिटी होता है वह कम हो जाता है। यानी कि जब किसी स्थान का कोल्ड वेदर में विजिबिलिटी कम हो रहा है, यानी कि स्मोक का फॉर्मेशन हो रहा है, यानी कि कहा जा सकता है कि वहाँ पे जो पॉल्यूशन है उसका मात्रा ज़्यादा है। यह जो पॉल्यूशन होता है हमें एलर्जी, कैंसर, हार्ट डिजीज ये सब की उत्पत्ति कर सकता है। ठीक है, अब हम जल एक अद्भुत द्रव यानी water under a wonder liquid इसकी बात करते हैं। तो जब हम वाटर की बात करते हैं तो जैसा हमने ऊपर देखा जो वाटर होता है वह अर्थ सरफेस पर, अंडरग्राउंड और वाटर वेपर तीनों रूप में पाया जाता है। जब वाटर ओशन में पाया जाता है तो वह सेलाइन फॉर्म में होता है, यानी कि नमकीन फॉर्म में होता है। ठीक है, फ्रेश वाटर की जब बात करें तो फ्रेश वाटर जो होता है वह कहाँ कहाँ पाया जाता है, तो फ्रेश वाटर फ्रोजन फॉर्म में पाया जाता है ऑन आइस कैप। ठीक है, कहाँ पे, जो माउंटेन होता है, माउंटेन पे जो आइस कैप होता है वहाँ पे पाया जाता है। ठीक है, इसके अलावा जो फ्रेश वाटर वाटर होता है वो अंडरग्राउंड फॉर्म में पाया जाता है। अंडरग्राउंड फॉर्म के अलावा रिवर, लेक्स और पॉन्ड्स में भी फ्रेश वाटर पाया जाता है। ठीक है, जो वाटर का अवेलेबिलिटी होता है वो प्लेस टू प्लेस वेरी करता है। यह माना जाता है कि बहुत सारे रूरल एरियाज में कभी-कभी ऐसा समस्या आ जाता है कि वहाँ पे वाटर की समस्या उत्पन्न हो जाती है। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि आखिर वाटर क्यों हमारे शरीर के लिए यानी कि हमारे लिए क्यों उपयोगी है। तो हम सब जानते हैं कि जो वाटर है वो हमारे लाइफ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, उसे हम पीने के लिए यूज करते हैं, सिंपली हम ये समझते हैं। लेकिन अब हम इसे थोड़ा डीप में समझने की कोशिश करते हैं। वाटर जो होता है वो हमारे लाइफ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। क्यों? क्योंकि हमारे बॉडी का जो भी सेलुलर प्रोसेस होता है, यानी कि जैसे कि हमने ऊपर बात किया कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो ग्लूकोज में कन्वर्ट कर जाता है, ग्लूकोज जो होता है वो फिर से ऑक्सीजन में कन्वर्ट कर जाता है, यानी कि एयर में कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में कन्वर्ट कर जाता है। तो ये सब जो प्रक्रिया होती है वो सब प्रक्रिया के लिए बॉडी में वाटर मीडियम होने का आवश्यकता है। यदि वाटर मीडियम नहीं होगा तो ये सब प्रोसेस नहीं हो पाएगा। ठीक है, इसके अलावा जो हमारे बॉडी में डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिएक्शंस होते हैं उसके लिए भी वाटर की अवेलेबिलिटी आवश्यकता होती है। हमारे बॉडी या फिर किसी भी लिविंग थिंग्स के बॉडी में जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम होता है उसके लिए भी वाटर की आवश्यकता होती है। जैसा कि पिछले क्लास में हमने बात किया था कि जो, जो ऑक्सीजन है हमारे बॉडी में जो ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन होता है वह क्रिया किसके द्वारा होता है? ब्लड के द्वारा होता है। ब्लड जो होता है हमारे शरीर में एक स्थान से दूसरे स्थान तक फ्लो करता है और उसी के साथ ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन होता है। यानी कि यदि वाटर हमारे बॉडी में नहीं रहेगा तो जो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम की क्रिया होगी वह भी समाप्त हो जाएगी। तो इस प्रकार कह सकते हैं कि जो वाटर होता है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट थिंग होता है। एक चीज़ ध्यान रखना है कि जो टेरेस्ट्रियल लिविंग थिंग्स होते हैं, terrestrial living things generally fresh water का प्रयोग करते हैं, क्योंकि वो जो सैलाइन वाटर होता है वह उसे टॉलरेट नहीं कर पाता है और बिना फ्रेश वाटर को वो उनका जीवन संभव नहीं हो पाता है। ठीक है, इसके बाद हम यह जानते हैं कि जो अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर है, किसी स्थान पे वाटर का अवेलेबिलिटी यह डिसाइड करेगा कि वहाँ पे नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स क्या होगा, individual different types of species कितना होगा। ठीक है, यानी कि जैसा कि हमें देखा कि जो वाटर है, वाटर हमारे बॉडी यानी कि किसी भी लिविंग थिंग्स के लाइफ प्रोसेस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। यानी कि जिस स्थान पे वाटर ज़्यादा रहेगा, वाटर अवेलेबल रहेगा, वहाँ पे स्पीसीज ज़्यादा होगा, इंडिविजुअल ज़्यादा होगा। यानी कि कहा जा सकता है कि वहाँ पे चूँकि स्पीसीज ज़्यादा होगा, यानी कि बायोडाइवर्सिटी ज़्यादा होगा। यानी कि कहा जा सकता है कि जो किसी भी स्थान का बायोडाइवर्सिटी होता है मुख्य रूप से वह इस बात पर डिपेंड करता है कि वहाँ पे वाटर की अवेलेबिलिटी है या नहीं है। ठीक है, कुछ अदर फैक्टर्स भी होते हैं जो बायोडाइवर्सिटी को डिसाइड करता है, जैसे टेम्परेचर, नेचर ऑफ सॉइल, ये सभी होता है। ठीक है, अब हम जल प्रदूषण यानी कि वाटर पॉल्यूशन की बात करते हैं। तो वाटर पॉल्यूशन, जैसा कि हमने देखा कि जब वाटर में किसी भी मात्रा की, किसी भी पदार्थ की मात्रा ज़रूरत से ज़्यादा या कम हो जाएगा तब उसे क्या कहेंगे, वाटर पॉल्यूशन कहेंगे। तो वाटर पॉल्यूशन को प्रभावित करने वाले कारकों में बात करें तो सबसे पहला जो होता है वो होता है फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड। फार्मिंग में जो फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड का प्रयोग किया जाता है वह वाटर पॉल्यूशन का एक बहुत बड़ा कारण होता है। जैसा कि हम जानते हैं कि फार्मिंग में फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड का प्रयोग किया जाता है, लेकिन इन सब का पूरा प्रयोग नहीं हो पाता है और कुछ मात्रा में यह दोनों जो होते हैं वह अनयूज्ड बच जाते हैं। फिर यह वाटर के साथ फ्लो होकर रिवर इत्यादि में चले जाते हैं और यह वाटर सिस्टम को प्रभावित करता है। यानी कि यह जो फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड है यह वाटर पॉल्यूटेंट के रूप में बिहेव करता है। इसके अलावे जो वाटर पॉल्यूटेंट है वो है सीवेज। न हमारे घरों या फिर किसी टाउन या सिटीज़ में जो सीवेज होता है या फिर कोई जो फैक्ट्री होता है, इससे जो सीवेज निकलता है, जो गंदा पदार्थ निकलता है, ऐसा देखा जाता है कि बहुत स्थानों पे इसे रिवर्स और लेक्स में डायरेक्टली डंप कर दिया जाता है। तो डंप कर दिया जाता है तो यह जो है सीवेज क्या करता है, वाटर पॉल्यूशन का समस्या उत्पन्न करता है। इसके अलावे जो वाटर का टेम्परेचर होता है, वाटर के टेम्परेचर का कम होना या फिर ज़्यादा होना, यह भी वाटर पॉल्यूशन का एक फॉर्म हो सकता है। तो यह जो वाटर का टेम्परेचर है कैसे कम और ज़्यादा होता है, इसे हम समझने की कोशिश करते हैं। जो इंडस्ट्री होता है, इंडस्ट्री होता है वो कूलिंग के लिए वाटर का प्रयोग करता है। ठीक है, अपने इंस्ट्रूमेंट्स को कूल करने के लिए क्या करता है, वाटर का प्रयोग करता है। तो इस प्रोसेस में क्या होता है कि जो वाटर होता है वो गर्म हो जाता है। अब इस गर्म वाटर को वो क्या करता है, डायरेक्टली नदी नालों में छोड़ देता है। तो इसके कारण क्या होता है कि नदी नालों का टेम्परेचर बढ़ जाता है और वहाँ पे जो लिविंग ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं उसके लाइफ एक्टिविटी को प्रभावित करता है। यह जो टेम्परेचर को बढ़ने और घटने की प्रक्रिया होती है एक दूसरा फैक्टर पे भी डिपेंड करता है, वो होता है डैम। ठीक है, डैम डैम जो होता है वह भी वाटर के टेम्परेचर को प्रभावित करता है। जो डैम होता है, चूँकि हम जानते हैं कि जो डैम होता है वहाँ पे वाटर के बहुत बड़ा लेवल होता है, तो वाटर का चूँकि वहाँ पे बहुत बड़ा लेवल जमा हो जाता है तो इसमें क्या होता है कि जो सनलाइट होता है वह सनलाइट वाटर के निचले सतह तक नहीं पहुंच पाता है, यानी कि निचला सतह जो होता है वो बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है और यहाँ पे जो लाइफ होगा वह बहुत ज़्यादा प्रभावित होगा। इसके अलावे जब इस वाटर को डायरेक्टली नदी में छोड़ा जाता है तो नदी में जब छोड़ा जाता है तो क्या होगा, इसका जब निचला सतह का पानी जाएगा तो उस स्थान का टेम्परेचर कम हो जाएगा और उस स्थान का टेम्परेचर कम हो जाएगा तो क्या होगा कि उसके लाइफ को प्रभाव पड़ेगा। ठीक है, यह जो पॉल्यूशन होता है तो पॉल्यूशन होता है तो ऐसा नहीं होता है कि लाइफ में सिर्फ कमी आती है। जो यह पॉल्यूशन होता है तो पॉल्यूशन के कारण कभी-कभी यह भी होता है कि कुछ लाइफ का ग्रोथ देखा जाता है और कुछ लाइफ के लाइफ में हार्म देखा जाता है। ठीक है, तो कभी-कभी यह भी होता है कि जिस लाइफ का ग्रोथ होता है उसके लाइफ के ग्रोथ होने के कारण दूसरे जीव का लाइफ प्रभावित हो जाता है। ठीक है, यानी कि पॉल्यूशन जो है किसी प्रकार से किसी न किसी जीव को निश्चित रूप से हानि पहुंचाता है। नेक्स्ट पॉइंट है मृदा में खनिज की प्रचुरता, यानी mineral rich in the soil, mineral riches in the soil. हम जानते हैं कि जो सॉइल है वो बायोडाइवर्सिटी को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है। तो आगे बढ़ने से पहले हम यह समझ लेते हैं कि सॉइल का फॉर्मेशन कैसे होता है। ठीक है, सॉइल का फॉर्मेशन कैसे होता है। तो जो सॉइल का फॉर्मेशन होता है मुख्य रूप से यह माना जाता है कि सॉइल का फॉर्मेशन पत्थर के टुकड़ों से होता है। ठीक है, किससे होता है? पत्थर के टुकड़ों से होता है, रॉक्स से होता है। तो कैसे होता है इसे समझते हैं। ऐसा माना जाता है कि जो रॉक्स होता है लाखों करोड़ों वर्षों तक जो रॉक्स होता है धीरे धीरे टूटने फूटने की प्रक्रिया के द्वारा वह सॉइल का फॉर्मेशन करता है। एक बात ध्यान रखना है कि जो मिनरल्स मिट्टी में पाए जाते हैं जब तक वह रॉक्स में रहेंगे वह लाइफ प्रोसेस में डायरेक्टली नहीं आ पाते हैं, यानी कि वह जो मिनरल्स है वह यूज नहीं, वह अवेलेबल नहीं हो पाता है। ठीक है, यानी कि जो रॉक्स है, रॉक्स में जो मिनरल्स उपस्थित हैं उन्हें सॉइल में कन्वर्ट होना बहुत ही आवश्यक होता है। तो जो रॉक्स है, रॉक्स को सॉइल में कन्वर्ट करने के लिए तीन प्रोसेस का प्रयोग किया जाता है, फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल प्रोसेस। तो इसे हम देखते हैं। जो रॉक्स है, रॉक्स से सॉइल के फॉर्मेशन में मुख्य रूप से सन, वाटर, विंड और लिविंग ऑर्गेनिज्म, ये चारों प्रभाव डालते हैं। तो देखते हैं कैसे कैसे प्रभाव डालते हैं। मान लेते हैं कि एक रॉक है, तो रॉक है, जब इस पे सनलाइट पड़ता है तो सनलाइट पड़ता है तो क्या होगा, इसका टेम्परेचर बढ़ेगा। जब सनलाइट नहीं पड़ेगा तो टेम्परेचर कम होगा।
तो टेम्परेचर बढ़ने और घटने के कारण क्या होता है, इसका वॉल्यूम भी बढ़ता और घटता रहता है। ठीक है, तो वॉल्यूम बढ़ने घटने से क्या होगा कि यह फैलेगा, सिकुड़ेगा, तो यह क्या होगा, इसका सरफेस कमज़ोर हो जाता है। जब सरफेस कमज़ोर हो जाएगा तो इससे वाटर या फिर एयर का जब फ्लो होगा तो वह क्या होगा कि इस कमज़ोर सतह को तोड़कर नीचे की ओर ले जाएगा और फिर वह सॉइल में कन्वर्ट हो जाएगा। यदि वाटर की बात करें तो एक तो हमने देखा कि यह वाटर फ्लो करता है और फ्लो करने के साथ जो रॉक्स है उसे तोड़ता है। इसके अलावा क्या होता है कि जो रॉक्स है, तो रॉक्स है इस पे जो वाटर का पार्टिकल्स होता है, जो वाटर के पार्टिकल्स होते हैं, क्या होता है, जब टेम्परेचर ज़्यादा होता है तो वाटर के फॉर्म में होते हैं, लेकिन जब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कम होता है तो यह जो वाटर के ड्रॉपलेट्स है वो आइस में कन्वर्ट कर जाते हैं। तो इसके छिद्र में, यदि रॉक के छिद्र में कोई वाटर का पार्टिकल है तो टेम्परेचर के कम होने से क्या होगा, वो आइस के फॉर्म में कन्वर्ट होगा। और जब वाटर आइस के फॉर्म में कन्वर्ट होता है तो उसका वॉल्यूम क्या होता है कि बढ़ता है। तो वॉल्यूम के बढ़ने के कारण क्या होगा, वॉल्यूम के बढ़ने के कारण जो आइस है, वॉल्यूम के बढ़ने के कारण क्या है, जो रॉक है, रॉक पर वह दबाव डालेगा और दबाव डालेगा तो क्या होगा, रॉक का सरफेस टूटेगा और जब इससे वाटर और विंड का फ्लो होगा तो क्या होगा, ये आसानी से तोड़ सकता है। ठीक है, जब विंड की बात करें तो हमने अभी देखा कि जब विंड का फ्लो इस स्थान से होगा तो धीरे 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 करके क्या होगा, इसके सरफेस को कम करेगा, इसके सरफेस को धूल कण के रूप में तोड़ता हुआ जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म को। लिविंग ऑर्गेनिज्म कैसे सॉइल के फॉर्मेशन में मदद करता है। मान लेते हैं कि एक रॉक है, रॉक पे वाटर है, तो जहाँ हम देखते हैं कि जहाँ पे वाटर होता है, पत्थर के टुकड़ों पे जहाँ पे वाटर जमा होता है तो वहाँ पे काई और फंगस जैसा सबस्टांस, काई और फंगस जैसा लिविंग थिंग उत्पन्न हो जाता है। यह जो काई और फंगस जैसा लिविंग थिंग होता है वो क्या करता है, इसके सरफेस से केमिकल को एब्जॉर्ब करता है अपने लाइफ प्रोसेस के लिए और इसके केमिकल के साथ रिएक्शन करता है और केमिकल के साथ रिएक्शन, इसके साथ, इसके केमिकल के साथ जब रिएक्शन करता है तो क्या होता है, इसमें केमिकल रिएक्शन होता है और इसका जो सरफेस होता है वो कमज़ोर होता है और वो आसानी से टूटता है। ठीक है, इस तरह से जो लाइफ होता है, इस तरह से जो सॉइल होता है उसका फॉर्मेशन होता है। इसके अलावे जो लिविंग थिंग्स होते हैं वो भी सॉइल के फॉर्मेशन में मदद करते हैं। जब सॉइल में लिविंग थिंग्स के मरने के बाद, उसके डेड होने के बाद जो उसके टुकड़े जमा हो जाते हैं उसे क्या कहा जाता है, ह्यूमस कहा जाता है। सॉइल में जो लिविंग थिंग्स के टुकड़े पाए जाते हैं, लिविंग थिंग्स के मरने के बाद जो उसके टुकड़े सॉइल में जमा होते हैं उसे क्या कहते हैं, ह्यूमस कहा जाता है। यह जो ह्यूमस होता है वो यह डिसाइड करता है कि किसी स्थान पे लिविंग थिंग्स का संख्या कितना ज़्यादा या फिर कितना कम होगा, यानी कि बायोडाइवर्सिटी को यह ह्यूमस भी प्रभावित करता है। कैसे प्रभावित करता है?
जिस सॉइल में जिस सॉइल में ह्यूमस की मात्रा ज़्यादा होती है वह जो सॉइल होता है वो पोरस हो जाता है। जब वह सॉइल पोरस हो जाएगा तो उसमें वाटर एब्जॉर्ब करने की क्षमता और एयर को एब्जॉर्ब करने की क्षमता अधिक हो जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार से उसमें वाटर और एयर ज़्यादा समय तक और ज़्यादा मात्रा में रह सकता है, यानी कि उसमें लाइफ प्रोसेस ज़्यादा होने की संभावना हो सकती है, ठीक है। तो यह कहा जा सकता है कि जो जो ह्यूमस है वह किसी भी स्थान पे जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है उसके संख्या को डिसाइड करता है। एक बात हमें याद रखना है, जो टॉप मोस्ट, जो सॉइल का टॉप मोस्ट लेयर होता है, जो सॉइल का टॉप मोस्ट लेयर होता है जिसमें ह्यूमस और लिविंग ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं, उसे क्या कहा जाता है? टॉप सॉइल कहा जाता है। Top most layer of soil जहाँ पे ह्यूमस और लिविंग ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं उसे टॉप सॉइल कहा जाता है। और यह जो टॉप सॉइल होता है वो किसी भी स्थान के बायोडाइवर्सिटी को डिसाइड करता है, ठीक है। बायोडाइवर्सिटी कैसा होगा उसे डिसाइड करता है। यानी कि यह कह सकते हैं कि किसी भी स्थान का जो ऊपरी सतह है, जो टॉप सॉइल है, उसे मेंटेन रखना आवश्यक है। जैसे हमने बात किया कि जब एयर और वाटर का फ्लो होता है तो उसके साथ क्या होता है, जो विंड और वाटर होता है वो सॉइल के पार्टिकल्स को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाता है, तो उसे बचाने की आवश्यकता होती है। तो इसे हम जानने से पहले जान लेते हैं कि जो वाटर के, जो सॉइल के टूटने की क्रिया होती है, यानी कि एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने की क्रिया होती है, उसे इरोजन ऑफ सॉइल कहा जाता है। तो इस इरोजन को कैसे बचाया जाएगा? तो इस इरोजन को बचाने का जो सबसे आसान तरीका होता है वह यह होता है कि किसी भी स्थान पे प्लांटेशन की क्रिया। तो जब किसी स्थान पे प्लांटेशन की क्रिया कर दिया जाता है तो उसके जो प्लांट्स के रूट्स जो होते हैं वह सॉइल के साथ जुड़ जाते हैं, और सॉइल के साथ जब जुड़ जाते हैं तो वह सॉइल को बहुत तेज़ी से बांध देता है। तो बहुत तेज़ी से जब बांध देता है तो क्या होता है कि जब इस पर वाटर या फिर एयर का फ्लो होगा तो यहाँ से सॉइल दूर तक प्रभावित नहीं, दूर तक इसका प्रवाह नहीं हो पाएगा। लेकिन जहाँ पे प्लांट्स नहीं होंगे वहाँ पे आसानी से प्रवाहित हो सकता है, ठीक है। अब हम जैव रासायनिक चक्र यानी कि Biogeochemical Cycles की बात करते हैं। हम यह समझते हैं कि जो biosphere होता है, biosphere में क्या होता है, बायोटिक कंपोनेंट होता है और एबायोटिक कंपोनेंट होता है, ठीक है। तो इन बायोटिक और इन एबायोटिक जो कंपोनेंट्स होते हैं उन दोनों का जो इंटरेक्शन होता है, उन दोनों का जो संबंध होता है, वो एक डायनेमिक बट स्टेबल सिस्टम का फॉर्मेशन करता है। ऊपर हमने देखा था कि किसी भी किसी भी सबस्टांस का बायोटिक से एबायोटिक और एबायोटिक से बायोटिक कंपोनेंट में प्रवाह होते रहता है। और यह जो डायनेमिक सिस्टम बनाता है, यह जो डायनेमिक सिस्टम होता है वो एक स्टेबल सिस्टम का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। यानी कि इस प्रक्रिया में एबायोटिक और बायोटिक कंपोनेंट दोनों बहुत ही स्टेबल स्थिति में आएगा। तो ट्रांसफ़र की यह जो प्रक्रिया होती है इसे भी, इसे ही क्या कहा जाता है, बायोकेमिकल साइकिल कहा जाता है, ठीक है। हम सबसे पहले WATER-CYCLE की बात करते हैं, ठीक है। तो जब हम WATER-CYCLE की बात करते हैं या फिर किसी भी केमिकल साइकिल की बात करते हैं तो हमें यह ध्यान रखना है कि जिस केमिकल, जिस केमिकल के साइकिल की बात की जाती है उसे सेंटर में रख के बात किया जाता है। तो जब हम WATER-CYCLE की बात करेंगे तो वाटर को सेंटर में रखना है, यानी कि वाटर का फॉर्मेशन कैसे कैसे होता है उसकी बात करते हैं। तो जब हम WATER-CYCLE की बात करेंगे तो उसमें बहुत सारे साइकिल्स एक साथ मौजूद होते हैं, ठीक है। तो उसे हम समझने की कोशिश करते हैं। आपके बुक में जो दिया गया है, सबसे पहला जो दिया गया है वो ये दिया गया है कि जो सी वाटर है, सी वाटर यानी कि जो सैलाइन वाटर होता है, तो इस सी वाटर से नदी में पाए जाने वाला जो वाटर है उसका फॉर्मेशन कैसे होता है, या फिर ऐसा कहा जा सकता है कि जो सी वाटर होता है उस सी वाटर से बादल का और मेघ का फॉर्मेशन कैसे होता है और उससे बारिश कैसे होती है, इसकी बात की जाती है। तो इसे हम समझते हैं। जो जब हम सरफेस की, जब सी सरफेस की बात करें तो हम जानते हैं कि जो सनलाइट होता है, सनलाइट से जो हीट निकलता है वो सी के सरफेस पर पड़ेगा। तो सी के सरफेस पर जब पड़ेगा तो जो वाटर वेपर्स होंगे उसमें, जो वाटर होंगे उसमें इवेपोरेशन की क्रिया होती है और वो मेघ के रूप में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, बादल के रूप में कन्वर्ट हो जाता है। फिर से जब यह ऊपर जाएगा, टेम्परेचर और प्रेशर में डिफरेंस होगा, तो उसके बाद क्या होगा, वर्षण की क्रिया होगी, यानी कि रेनफॉल की क्रिया होगी। और रेनफॉल की जब क्रिया होगी तो क्या होगा, वही वाटर फिर से नीचे आएगा। तो यह जो वाटर नीचे आएगा तो क्या होगा, सी वाटर में भी आएगा और लैंड पे भी आएगा। तो लैंड वाटर से फिर से यह पानी जो होता है धीरे धीरे सी में चला जाता है, ठीक है, फिर से सी में जाता है, फिर से यह साइकिल चलते रहता है, ठीक है। तो इसमें जो यह साइकिल होता है इसमें और बहुत सारे साइकिल्स होते हैं, तो उसे हम समझने की कोशिश करते हैं। जब WATER-CYCLE होता है तो जैसे बरसन की क्रिया है, पानी जब नीचे आता है तो वह पानी को एनिमल भी यूज करता है और प्लांट भी यूज करता है, ठीक है। तो इसके अलावा जो कुछ वाटर होता है वह धीरे धीरे सोख कर ज़मीन के अंदर चला जाता है, यानी कि ग्राउंड वाटर के रूप में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, ग्राउंड वाटर के रूप में कन्वर्ट हो जाता है और यह पानी फिर से स्प्रिंग और वेल से बाहर निकलता है, ठीक है, और फिर से यह पानी जो है वो ज़मीन पे फ्लो होने लगता है। तो ये सब साइकिल होता है, ठीक है। इसके अलावा हम इसको भी समझ सकते हैं, जैसे कि जो atmosphere है, atmosphere से एनिमल में वाटर जाता है और फिर से एनिमल से atmosphere में वाटर जाता है। यह भी एक तरह का साइकिल होता है। तो वह कैसे होता है, जैसे हमने देखा कि जो वर्षा हुई, वर्षा से पानी ज़मीन पे आया, ज़मीन पे जब पानी आया तो क्या हुआ, वो एनिमल जो है उसे पिएगा, ठीक है, जब पिएगा तो उसके बॉडी में पानी जाएगा और जब रेस्पायरेशन की क्रिया करेगा, रेस्पायरेशन की क्रिया करेगा तो क्या होगा कि उसके बॉडी में, उसके बॉडी में जो डिफरेंट सबस्टांस होंगे वह उनका दहन होगा, उसके साथ क्या होगा, सांस बाहर निकलता है। तो सांस जब बाहर निकलता है तो उसके साथ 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 क्या होता है, उसको कि उसके बॉडी में पाए जाने वाला जो वाटर है वह भी उसके सांस के साथ बाहर निकलता है और बाहर निकलता है उसके साथ निकल जाता है। इसके अलावा यह भी होता है जब रेस्पायरेशन की बात करते हैं तो रेस्पायरेशन में क्या होता है कि जो ग्लूकोज होता है, मुख्य रूप से ग्लूकोज जो होता है वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में रिएक्शन करता है और क्या बनाता है, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनाता है। और यह जो वाटर होता है वो रेस्पायरेशन के साथ क्या हो जाता है, atmosphere में चला जाता है। यानी कि atmosphere से वाटर जो हुआ एनिमल के बॉडी में गया और एनिमल से रेस्पायरेशन की क्रिया के द्वारा बाहर निकल गया, यानी कि यह भी एक तरह का साइकिल हुआ। जब हम प्लांट की बात करें तो प्लांट की बात करेंगे तो क्या होगा, जो ग्राउंड वाटर के फॉर्म में वाटर है तो प्लांट क्या करता है, अपना भोजन बनाने के लिए इस वाटर को एब्जॉर्ब करता है। तो वाटर को एब्जॉर्ब किया, फिर से एक ट्रांसपायरेशन की क्रिया होती है, इसके लीफ से क्या होता है, पानी धीरे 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 बाहर निकलता है और atmosphere में चला जाता है। तो यह सब जो साइकिल होता है यह सब WATER-CYCLE का एग्जाम्पल है। अब हम नाइट्रोजन साइकिल की बात करते हैं। तो नाइट्रोजन साइकिल में क्या होता है कि जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन होता है वो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन लाइफ प्रोसेस में आता है और फिर से लाइफ प्रोसेस से पुनः atmosphere में चला जाता है। तो जब हम नाइट्रोजन साइकिल की बात करते हैं तो इसमें मुख्य रूप से कुछ केमिकल्स की बात की जाती है। क्या-क्या केमिकल होता है, सिंपल एटमॉस्फेरिक यानी कि मोलिकुलर नाइट्रोजन होता है, इसके अलावे अमोनिया होता है, नाइट्राइट होता है, नाइट्रेट होता है, ठीक है। इन सब की इसके अलावे कुछ और भी केमिकल्स होता है, जैसे कि प्रोटीन हो गया, ठीक है, प्रोटीन भी नाइट्रोजन से बना हुआ एक सबस्टांस होता है। तो जब नाइट्रोजन साइकिल की बात करते हैं तो इसमें कुछ और टर्म्स का प्रयोग किया जाता है, जैसे नाइट्रोजन फिक्सेशन, अमोनिफिकेशन, नाइट्रिफिकेशन और डीनाइट्रिफिकेशन, यानी कि मुख्य रूप से चार प्रोसेस की बात की जाती है। तो क्या होता है कि जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन होता है, एटमो-, atmospheric nitrogen nitrogen fixing bacteria के द्वारा क्या होता है कि नाइट्रेट और नाइट्राइट में कन्वर्ट हो जाता है और यह नाइट्रेट, नाइट्रेट और नाइट्राइट जो होता है वो प्लांट के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। यह प्लांट जो होता है उसे एमिनो एसिड में कन्वर्ट कर देता है, इसके अलावा प्रोटीन में कन्वर्ट कर देता है। यह जो प्रोटीन और एमिनो एसिड है वो एनिमल के बॉडी में चला जाता है जब एनिमल उसे खाता है। इसके बाद क्या करता है कि एनिमल जो होता है और प्लांट्स जो अपना एमिनो एसिड और प्रोटीन होता है उसे अमोनिया के रूप में कन्वर्ट करता है और फिर यह शरीर से बाहर आता है। फिर यह नाइट्रेट और नाइट्राइट के रूप में कन्वर्ट हो जाता है और यह नाइट्रेट और नाइट्राइट जो होता है फिर से या तो इसमें कन्वर्ट हो जाता है और नहीं तो दूसरे लाइफ प्रोसेस के द्वारा क्या होता है, डीनाइट्रिफिकेशन की क्रिया के द्वारा एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन में कन्वर्ट हो जाता है। इसके अलावे एक और प्रोसेस होता है जो एटमॉस्फेरिक, जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन होता है वो क्या होता है, इंडस्ट्रियल फिक्सेशन के द्वारा और एटमॉस्फेरिक फिक्सेशन के द्वारा भी नाइट्रेट और नाइट्राइट में कन्वर्ट होते हैं। तो इसमें क्या होता है कि जो एटमॉस्फेरिक, जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन होता है वो इंडस्ट्री में, इंडस्ट्री में क्या किया जाता है, नाइट्रिफिकेशन की क्रिया के द्वारा नाइट्रेट में कन्वर्ट करता है। या फिर जो नाइट्रोजन होता है atmosphere में नाइट्रोजन भी होता है और ऑक्सीजन भी होता है। तो सनलाइट के उपस्थिति में जब लाइटनिंग की क्रिया होती है तो क्या होता है कि जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन होता है वो नाइट्रेट में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, इसे हम समझते हैं इसमें क्या-क्या प्रोसेस होते हैं। जैसा कि हम जानते हैं जो atmosphere होता है उसमें 78% ऑक्सीजन, 78% नाइट्रोजन होता है। यह जो नाइट्रोजन होता है दूसरे केमिकल के फॉर्म में भी होता है। जैसे जब एनिमल की बात करें तो इसमें प्रोटीन, न्यूक्लिक एसिड यानी कि आरएनए और DNA, different types of vitamin के फॉर्म में पाया जाता है। इसके अलावा यह अल्कोलॉइड और यूरिया के फॉर्म में भी पाया जाता है। ठीक है, जो नाइट्रोजन होता है, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन जो होता है उसे एनिमल्स डायरेक्टली प्रयोग नहीं कर पाते हैं। तो क्या होता है कि इसके लिए नाइट्रोजन फिक्सेशन की क्रिया होती है। तो नाइट्रोजन फिक्सेशन की जो क्रिया होती है उसका जो प्रोसेस होता है वो एक नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया के द्वारा होता है। ठीक है, तो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया जो होता है या तो फ्री लिविंग होता है यानी कि फ्रीली सॉइल में होता है, या फिर कुछ लेग्यूम्स यानी कि दलहन के पौधों में होता है। दलहन के पौधों के जो रूट्स होते हैं उसमें रूट नोड्यूल्स होता है, उसमें पाया जाता है। तो यह जो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया होता है वो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब करता है और उसे नाइट्रेट और नाइट्राइट में कन्वर्ट कर देता है, और यह नाइट्रेट और नाइट्राइट जो होता है वह प्लांट में चला जाता है। जब वह प्लांट के बॉडी में चला जाता है तो वह प्लांट जो होता है उसे एमिनो एसिड और प्रोटीन में कन्वर्ट कर देता है।
इसके अलावा जैसे ऊपर हमने बात किया कि कुछ फिजिकल प्रोसेस भी होता है, जैसे ड्यूरिंग लाइटनिंग। लाइटनिंग के टाइम में जब हाई टेम्परेचर और प्रेशर होता है तो उस टाइम क्या होता है, नाइट्रोजन नाइट्रोजन के ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है, यानी कि नाइट्रेट में कन्वर्ट हो जाता है। जब यह नाइट्रोजन का जो नाइट्रिक जो नाइट्रोजन का ऑक्साइड होता है वह वाटर के साथ रिएक्शन करके नाइट्रिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है और वह रेन के साथ वाटर के रेन के साथ क्या होता है, अर्थ के सरफेस तक पहुंच जाता है। अब सॉइल में क्या हो गया, सॉइल में नाइट्रेट की मात्रा हो गई। इस नाइट्रेट को क्या करता है, प्लांट एब्जॉर्ब करता है। क्या करता है, प्लांट एब्जॉर्ब करता है और उसे एमिनो एसिड और डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोटीन में कन्वर्ट कर देता है। यह जो एमिनो एसिड और प्रोटीन का फॉर्मेशन किया, अब इस प्लांट को एनिमल खाएगा तो उसके बॉडी में भी एमिनो एसिड और प्रोटीन चला जाता है और एक बायोलॉजिकल पाथवे का फॉर्मेशन हो जाता है। ठीक है, और बायोलॉजिकल पाथवे का फॉर्मेशन होता है उसमें बहुत सारे कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स का फॉर्मेशन हो जाता है। जब वह डेड होते हैं तो डेड हो जाते हैं तो क्या होता है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो बैक्टीरिया होता है वो फिर से उसे डीनाइट्रिफिकेशन की क्रिया के द्वारा उसे एलिमेंटल नाइट्रोजन के रूप में कन्वर्ट कर देता है। ठीक है, इस तरह से नाइट्रोजन साइकिल पूरा हो जाता है। अब हम बात करते हैं कार्बन साइकिल के। जब कार्बन साइकिल की बात करते हैं तो मुख्य रूप से कार्बन डाइऑक्साइड की बात करते हैं। तो जो यह atmosphere में पाया जाने वाला कार्बन डाइऑक्साइड है, यह क्या होता है कि यह प्लांट के द्वारा ऑर्गेनिक कंपाउंड में कन्वर्ट किया जाता है। ऊपर हमने देखा था फोटोसिंथेसिस की क्रिया के द्वारा क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट के बॉडी में जाता है और ऑर्गेनिक कंपाउंड का फॉर्मेशन होता है। जब कोई एनिमल इस प्लांट को खाता है तो वह ऑर्गेनिक सबस्टांस एनिमल के बॉडी में जाता है। अब जब एनिमल के बॉडी में चला जाता है तो प्लांट और एनिमल में पाए जाने वाला जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है वह रेस्पिरेशन की क्रिया के द्वारा फिर से कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है। तो एक प्रोसेस हो गया, एक साइकिल हो गया। अगर कोई एनिमल बच गया, ठीक है, एनिमल है, उसका जब डेथ होता है तो उसका जो बॉडी का ऑर्गेनिक सबस्टांस होता है, जो मसल्स ये सब होता है, तो क्या होता है कि मसल्स ये सब जो होता है वह डेड होने के बाद क्या होता है, पेट्रोलियम सबस्टांस में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, आगे हम देखेंगे कैसे पेट्रोलियम में वो कन्वर्ट होता है। इसके अलावा जो यह ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है, एनिमल के अंदर जो ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है उसे डिफरेंट इनऑर्गेनिक कार्बोनेट में भी कन्वर्ट करता है, जैसे सेल। अब देखिए, अब हम बात करते हैं पेट्रोलियम का फॉर्मेशन कैसे होता है। जब कोई लिविंग थिंग का डेथ होता है तो डेथ होता है तो क्या होता है कि वह ज़मीन पे बैठ गया। अब उसके ऊपर मान लेते हैं कि एक लेयर का फॉर्मेशन हो गया, तो इस लेयर के अंदर यह हाई टेम्परेचर और प्रेशर के अंदर यह बहुत दिनों तक जमा रहता है और लिक्विड के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, तब उसे पेट्रोलियम कहा जाता है। ठीक है, कोल, कोल क्या होता है कि जो ऑर्गेनिक प्लांट, जो प्लांट है तो प्लांट का जब डेथ होता है या फिर टूट के गिर जाता है या फिर जल जाता है तो क्या होता है कि बहुत दिनों तक, लाखों करोड़ों वर्षों तक वह ज़मीन के अंदर दबा रहता है और जिसके कारण क्या होता है, कोयला का फॉर्मेशन हो जाता है। इसके अलावे जो वाटर में कार्बोनेट होता है, वाटर में जो कार्बोनेट होता है वो लाइम लाइमस्टोन का फॉर्मेशन करता है। यह सब जो सेल, पेट्रोलियम, कोल, लाइमस्टोन किसी की भी बात करें, फिर से ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करता है। जैसे इन सब का जलने की क्रिया होती है और जलने की जब क्रिया होती है तो पुनः कार्बन डाइऑक्साइड बन के atmosphere में आ जाता है। जब हम कार्बन साइकिल की बात करें तो जो कार्बन है वह कार्बन एलिमेंटल फॉर्म में यानी कि कोयला के फॉर्म में भी पाया जाता है, कंबाइन स्टेट में भी पाया जाता है। जब यह कंबाइन स्टेट में पाया जाता है तो atmosphere में यह कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बोनेट ये सब फॉर्म में पाया जाता है। जब लाइफ प्रोसेस में इसकी बात करें तो लाइफ प्रोसेस में यह जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है वह protein, carbohydrate, fat, nucleic acid और विटामिन्स के रूप में पाया जाता है। इसके अलावा इंडोस्केलेटन और एक्सोस्केलेटन में भी कार्बोनेट साल्ट के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। अब हम बात करते हैं यह जो एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड होता है वह लाइफ प्रोसेस में कैसे आता है। तो जैसे हम जानते हैं कि फोटोसिंथेसिस की क्रिया के द्वारा क्या होता है, सनलाइट और क्लोरोफिल की उपस्थिति में ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है और यह जब ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है तो वह लाइफ प्रोसेस में आ जाता है। अब जब कोई एनिमल उसे खाएगा तो क्या होगा, वह जो सबस्टांस है वह एनिमल के बॉडी में जाएगा और वहाँ पे डिफरेंट टाइप ऑफ केमिकल्स का फॉर्मेशन करेगा। फिर से जो प्लांट्स और एनिमल्स होते हैं वो रेस्पिरेशन की क्रिया करती है और रेस्पिरेशन की क्रिया में क्या होता है, ग्लूकोज जो है वो बैक कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट होके वापस चला जाता है। ऊपर मैंने आपको इस सब के बारे में बताया था। ऊपर हमने देखा कि जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ के प्रोसेस होते हैं उसमें जो कार्बन होता है वो कोयला, पेट्रोलियम इन सब फॉर्म में पाया जाता है। तो यह सब जो होता है उसमें कंबसन की क्रिया होती है। जैसे पेट्रोलियम हो गया या फिर कोयला होता है, जब वह जलता है तो फिर से कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में कन्वर्ट होने के बाद क्या होता है, वो फिर से atmosphere में चला जाता है। अब हम बात करते हैं GREENHOUSE EFFECT के बारे में। तो GREENHOUSE EFFECT क्या होता है, जैसा कि हम जानते हैं कि जो अर्थ है, अर्थ के चारों तरफ क्या है, atmosphere है। Atmosphere में डिफरेंट टाइप्स ऑफ गैसेस हैं। जैसा कि हमने देखा था कि जो atmosphere है वो हीट को एब्जॉर्ब करता है, ठीक है। एक बात यह ध्यान रखना है कि जो गैस के पार्टिकल्स हैं, जो गैस है, गैस का साइज जितना बड़ा होगा, जैसे सल्फर डाइऑक्साइड जो होगा एस ओ टू ऑक्सीजन की अपेक्षा बड़ा है, नाइट्रोजन की अपेक्षा बड़ा है।
तो यह जो बड़े पार्टिकल्स होते हैं तो वो ज़्यादा हीट को एब्जॉर्ब करेंगे और जो छोटे पार्टिकल्स रहेंगे, जो छोटे गैसेस के कण रहेंगे, वो कम हीट को एब्जॉर्ब करेंगे। तो जब atmosphere में बड़े साइज के गैसेस का मात्रा बढ़ जाता है तो उसी को GREENHOUSE EFFECT कहा जाता है। इसे समझते हैं, जैसा कि हम जानते हैं कि जो गैसेस है वो क्या करता है, वो हीट को एब्जॉर्ब करता है। तो जो बड़े गैसेस रहेंगे, बड़े साइज के गैसेस रहेंगे, वह ज़्यादा हीट को एब्जॉर्ब करेंगे। तो जब atmosphere में कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड, इन सब का मात्रा बढ़ जाता है तो क्या होता है, ये सब जो होता है ज़्यादा मात्रा में हीट को एब्जॉर्ब करता है और ज़्यादा मात्रा में हीट को एब्जॉर्ब करता है, जिसके कारण जो atmosphere है उसका टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है और इसी को क्या कहा जाता है, GREENHOUSE EFFECT कहा जाता है। अब हम ऑक्सीजन चक्र यानी कि OXYGEN-CYCLE की बात करते हैं। जब हम OXYGEN-CYCLE की बात करते हैं तो OXYGEN-CYCLE में मुख्य रूप से यह देखा जाता है कि जो एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन है, एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन जो होता है वो रेस्पायरेशन की क्रिया के द्वारा क्या होता है, रेस्पायरेशन की क्रिया के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड और water में कन्वर्ट होता है और फिर से कार्बन डाइऑक्साइड और water फोटोसिंथेसिस की क्रिया के द्वारा ऑक्सीजन में कन्वर्ट होता है और इसमें कुछ ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स का भी इन्वॉल्वमेंट होता है। तब इसी साइकिल को क्या कहा जाता है, OXYGEN-CYCLE कहा जाता है। जब हम ऑक्सीजन की बात करते हैं तो ऑक्सीजन जो होता है वो हमारे लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ऐसा माना जाता है कि जो अर्थ है, अर्थ पे 21% ऑक्सीजन पाया जाता है, ठीक है, 21% ऑक्सीजन पाया जाता है। जो ऑक्सीजन होता है वह air, water, इन सब में पाया जाता है। जब हम जब हम air की बात करें तो air की बात जब हम करते हैं तो air में जो ऑक्सीजन होता है वह कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में होता है। इसके अलावा जो अर्थ क्रस्ट होता है, अर्थ क्रस्ट पे ऑक्सीजन कंबाइंड फॉर्म में पाया जाता है। तो जब अर्थ क्रस्ट पर कंबाइंड फॉर्म में ऑक्सीजन की बात करते हैं तो यह different types of oxides of metal और नॉन मेटल के फॉर्म में पाया जाता है। तो ये जो ऑक्साइड होता है वो सिलिकॉन, सिलिकॉन के ऑक्साइड के फॉर्म में पाया जाता है, यह कार्बोनेट के फॉर्म में जा-, पाया जाता है, सल्फर, नाइट्रोजन, इन सब के ऑक्साइड के फॉर्म में सल्फेट और नाइट्रेट इत्यादि के फॉर्म में पाया जाता है। अगर एनिमल की बात करें और प्लांट की बात करें तो यह जो होता है ऑक्सीजन वो carbohydrate, protein, nucleic acid, fat और लिपिड इन सब के फॉर्म में पाया जाता है। जब हम OXYGEN-CYCLE की बात करते हैं तो इसमें मुख्य रूप से जो ऑक्सीजन, जो एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन होता है उसकी बात करते हैं। तो एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन जो होता है उसका प्रयोग मुख्य रूप से तीन तरह से किया जाता है, कंबसन, रेस्पिरेशन और फॉर्मेशन ऑफ ऑक्साइड। ठीक है, तो हमने देखा था कंबसन किस प्रकार से होता है, किसी भी पदार्थ का जलना, उसमें ऑक्सीजन की ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, ठीक है। जैसे कोयला ऑक्सीजन की उपस्थिति में जल के कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है। रेस्पिरेशन को हमने ऊपर बहुत बार देखा है, रेस्पिरेशन में भी ऑक्सीजन का प्रयोग किया जाता है। और ऑक्साइड के फॉर्मेशन में भी जैसे सल्फर ऑक्सीजन से रिएक्शन करके सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का ऑक्साइड, ये सब फॉर्मेशन करता है, ठीक है। यानी कि जो एटमॉस्फेरिक होता है वो कंबसन, रेस्पिरेशन और फॉर्मेशन ऑफ ऑक्साइड के फॉर्म में डिफरेंट सबस्टांस में कन्वर्ट हो जाता है। अब ये जो डिफरेंट सबस्टांस में कन्वर्ट हो जाता है तो इस चैप्टर में हम मुख्य रूप से जो कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन होता है उसकी बात करते हैं। तो जब रेस्पिरेशन की क्रिया के द्वारा क्या होता है, जो ऑक्सीजन होता है वो कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। तो फिर से वह जो कार्बन डाइऑक्साइड का मात्रा है उसे ऑक्सीजन में कन्वर्ट होने की क्रिया से क्या होगा, यह साइकिल पूरा होगा। तो जो कार्बन डाइऑक्साइड है वह ऑक्सीजन में कन्वर्ट कैसे होता है, तो वह फोटोसिंथेसिस के द्वारा होता है। जो प्लांट होता है, प्लांट में हमने ऊपर देखा था कि फोटोसिंथेसिस की क्रिया होती है और फोटोसिंथेसिस के जो क्रिया होती है उसके द्वारा जो atmosphere में पाया जाने वाला कार्बन डाइऑक्साइड है वह ऑक्सीजन के रूप में कन्वर्ट होता है। एक बात हमें ध्यान रखना है कि जो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन हमारे रेस्पिरेशन के लिए बहुत ही आवश्यक होता है, लेकिन बहुत सारा ऐसा लिविंग थिंग होता है, बहुत सारा ऐसा बैक्टीरिया होता है जिसके लिए ये जो ऑक्सीजन होता है वो हार्मफुल होता है, उसके लिए पॉइजन होता है, ठीक है। उसके लाइफ में इस ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है। अब हम बात करते हैं ओजोन परत यानी कि ओजोन लेयर की। जैसा कि हम ऑक्सीजन के बारे में जानते हैं, ऑक्सीजन जो होता है एटॉमिक फॉर्म में भी पाया जाता है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन मॉलिक्यूल यानी कि O2 के फॉर्म में भी पाया जाता है और O3 के फॉर्म में भी पाया जाता है। तो जब ऑक्सीजन O3 के फॉर्म में पाया जाता है तब उसे ओजोन कहा जाता है, ठीक है। यह ध्यान रखना है कि जो ओजोन होता है वह एक बहुत ही पॉइजनस गैस होता है। यह पॉइजनस गैस होता है तो हम बहुत भाग्यशाली हैं कि जो ओजोन है हमारे अर्थ के सरफेस के बिल्कुल नज़दीक नहीं है, नहीं तो यह जो होता है, यह जो है वो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक हो जाता है। भले ही यह ओजोन जो है बहुत ही हानिकारक है, लेकिन फिर भी यह हमारे लिए बहुत ही उपयोगी है। तो यह हमारे लिए उपयोगी है कैसे है, इसे समझते हैं। जो अर्थ है, जो जो हमारा अर्थ है, अर्थ के चारों तरफ क्या है, atmosphere है। हम जान, हमने ऊपर देखा था कि जो सनलाइट होता है वह अर्थ तक पहुंचता है। अगर पूरा हीट अगर अर्थ तक पहुंच जाए तो क्या होगा, पूरे पृथ्वी को जला देगा। तो इसे रोकने के लिए क्या करता है, जो air होता है ये इसे एब्जॉर्ब कर लेता है। जो सनलाइट होता है इसमें बहुत सारे हार्मफुल रेडिएशंस भी होते हैं, ठीक है, हार्मफुल रेडिएशंस होते हैं। तो ये जो हार्मफुल रेडिएशंस होते हैं, तो जो Atmosphere के बाहरी लेयर पे जो ओजोन का परत होता है इन हार्मफुल रेडिएशंस को एब्जॉर्ब कर दे लेता है और ये हार्मफुल रेडिएशंस हमारे अर्थ तक नहीं पहुंच पाता है। यदि वो हमारे अर्थ तक पहुंच जाए तो क्या होगा, डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिजीज उत्पन्न हो जाएगा, जैसे स्किन डिजीज, ये सब की उत्पत्ति हो जाती है। ठीक है, यह जो ओजोन है, ओजोन का मात्रा पृथ्वी के चारों तरफ होना बहुत आवश्यक है, लेकिन बहुत सारे मैन मेड कंपाउंड्स होते हैं जैसे सी एफ सी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। यह कंपाउंड होता है जो इस ओजोन के लेयर को समाप्त कर देता है, समाप्त कर रहा है धीरे धीरे। तो क्या होता है सी एफ सी, सी एफ सी यह एक तरह का कार्बन कंपाउंड होता है, यह बहुत ही स्टेबल होता है और यह डिग्रेड नहीं होता, यानी कि यह टूटता नहीं है। ठीक है, किसी भी बायोलॉजिकल प्रोसेस के द्वारा यह ब्रेक नहीं होता है। लेकिन जब यह ऊपर की ओर जाता है, ऊपर की ओर जाता है तो यह ओजोन के मॉलिक्यूल से रिएक्शन कर लेता है। तो जब ओजोन के मॉलिक्यूल से यह रिएक्शन कर लेता है तो धीरे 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 सारे ओजोन के मॉलिक्यूल से यह रिएक्शन करता है और ऐसा माना जाता है कि अफ्रीका जो है, अफ्रीका के ऊपर एक ओजोन का बहुत बड़ा होल बन गया है, यानी कि जो अफ्रीका है उसके ऊपर एक ऐसा क्षेत्र बन गया है जहाँ पे ओजोन की मात्रा बहुत कम हो गई है, यानी कि न के बराबर हो गया है। और यहाँ पे ऐसा कह सकते हैं कि रहना बहुत मुश्किल हो गया, क्योंकि वहाँ पे अगर रहेगा तो क्या होगा, जो हार्मफुल रेडिएशन है वो पृथ्वी तक पहुँचेगा और स्किन डिजीज होने की संभावना होगी। इसके साथ आपका ये चैप्टर समाप्त हुआ। Thank you.